तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म खटते हैं? उपर कोई मैनेजर बैट कर आपको मैनेज नहीं कर रहा है. कर्म का मतलब है कि आप समझते हैं कि अपने जीवन का स्त्रोत आप खुद हैं. क्या आप ये सुनिश्चित करेंगे? कि आपके द्वारा जागरुक होकर किये गए काम आपके जीवन का भागे तै करेंगे. ये आपको तै करना है. सद्गुरु कर्म से जुड़ा एक प्रश्ण है. आप ये सुनिश्चित कर्म तो क्या अच्छे कर्म से बुरे कर्म खटते हैं? आपने आज क्या किया? मैं अपने बारे में नहीं पूछ रही हूँ, मानवता के बारे में. और क्या हमारे जीवन पहले से तै है या हम इसे कर्म से बदल सकते हैं? और अच्छे कर्म क्या होते हैं? पहले इस शब्द को समझते हैं. मुझे पता है ये अंग्रेजी का हिस्सा बन गया है. कर्म शब्द का मतलब है काम. आप यहां बैठे हैं, यहां शारिरिक गतिविदी हो रही है, मानसिक गतिविदी हो रही है, भावनात्म गतिविदी हो रही है, और उर्जा गतिविदी हो रही है, हम सभी में. चाहे आप जगें हो या सो रहे हूँ कर्म के चार आयाम हर समय होते रहते हैं आज सुबह जागने से लेकर उस बुरे कर्म के अलावा जवाब ने किया आपको बताने की जरूत नहीं है सुबह जागने से लेकर अब तक कुछी घंटे हुए चार आयामों के कर्म का कितना हिस्सा आपने चेतनता से किया क्या मुझे उत्तर देना है मैं अपने काम करते हुए जागरुक नहीं थी वे बस होते गए मैं कह रहा हूँ कि लगबग हर इंसान के लिए ये एक प्रतिशत से काफी कम है अगर आप पूरे दिन को देखें तो ये एक प्रतिशत से काफी कम है तो जब आपके 99 प्रतिशत काम संयोग से हो रहे हैं या चेतनता में हो रहे हैं आप बस ये कीजिए आप यहाँ गाड़ी चलाइए यहाँ ट्राफिक काफी धीमा है यहाँ ये प्रयोग करना सुरक्षत है 99 प्रतिशत समय बस आखें बंद करके ऐसे बैठिए और बीच बीच में स्टेरिंग समभालिए देखते हैं पांच मिनिट में आप कहा होंगे यही दुरगटना है इंसानी जीवन की तो आपको ये समझना चाहिए कि ये सबसे गहरा आयाम है पूरवी सब्विताओं का हमने आपको बताया कि आपका जीवन आपका कर्म है यानि आपका जीवन आपने बनाया है कोई मैनेजर नहीं बैठा है मैं आपकी बात नहीं कर रहा हूँ उपर कोई मैनेजर बैटकर आपको मैनेज नहीं कर रहा है आपका जीवन आपका कर्म है आप इसे जैसे चलाते हैं, यह वैसे ही चलता है ना कि किसी और तरीके से सिर्फ़स लिए कि 99 प्रतिशन से ज़ादा अचेतन तरीके से हो रहा है ऐसा लगता है कि कोई अन्य शक्ति आपको चला रही है सभी बुरे ड्राइवर ऐसे होते हैं जब वे किसी तरह की टकर करते हैं मैं तो अच्छे से चला रहा था पता नहीं ये कैसे हो गया क्या आपने इस सुना है पता नहीं ये कैसे हो गया कुछ अजीब सा हो गया और मेरी कार टकरा गई नहीं बस आप एक बेकार ड्राइवर हैं तो जीवन के मामले में भी यही सच है जीवन में भी यही सच है हम आपको हर समय याद दिलाते रहते थे इस पीड़ी में एक हो गया है आपकी मा या दादी की पीड़ी में उठते बैठते वे कर्म प्रारब्ध मुक्ती मोक्ष कहती थी ये रोजाना की बादची थी ना कि आध्यात्मिक चर्चा हाँ या ना हर दिन अब समय आ गया है कि आप उसे वापस लाएं क्यूंकि कर्म का मतलब है आप खुद को याद दिला रहे हैं कि हर चीज जो मैं कर रहा हूँ और नहीं कर रहा हूँ वो मेरी बुनियादी जिम्मेदारी है अगर आप मुझ से पूछें लोग मुझ से पूछते रहते हैं मैंने कुछ समय तक इसके बारे में स्पश्ट नहीं कहा था पर कुछ लोग पूछते रहते हैं तो इन दुनों में उन्हें बता रहा हूँ मिशन क्या है? वे पूछते हैं मिशन बस यही है धर्म से जिम्मेदारी की और आपको लगता है कि यह वहाँ है नहीं, यह यहाँ है कर्म का यही मतलब है कि आप समझते हैं कि आप ही अपनी जीवन का स्त्रोथ है क्या ब्रह्मान में कोई अन्य शक्ति काम नहीं कर रही है? हाँ, कर रही है लेकिन उसका उप्योग करना भी आपका काम है है ना? हलो? उसका उप्योग करना भी आपका काम है वरना क्या मतलब है? तो कर्म का मतलब है आपका जीवन आपने बनाया है कोई और चीज तै नहीं कर सकती अगर आप अपना शरीर अपने हाथों में ले ले मान लिजे अपने भौतिक शरीर पर आपको कुछ महारत है तो 15 से 20 प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा अगर आप अपनी मानसिक प्रक्रिया को अपने हाथों में ले ले 50 से 60 प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा अगर आप अपनी बुनियादी जीवन उर्जा को अपने हाथों में ले ले एक सो प्रतिशत जीवन और भागे आपके हाथों में होगा हर युवा को इस आयाम की खोज करनी चाहिए इससे पहले कि आप दुनिया में जाकर दूसरों को परिशानी दें हाँ ये बहुत महत पूर्ण है लेकिन सुबह की बुरे कर्म को कैसे ठीक करें आपको समझना होगा कर्म कोई इनाम या सजा का सिस्टम नहीं है ये बस आपके अंदर बची हुई यादाश्त है हर चीज, हर विचार, हर भावना, हर काम, हर गतिविधी जो आप करते हैं किसी रूप में इसमें रिकॉर्ड हो जाती है ये यादाश्त एक रुजान बनाती है आपके लिए क्योंकि इतनी जादा यादाश्त एखटा हो गई है ये सौफ़वेर की तरह है आप अचेतन सौफ़वेर लिख रहे हैं हर पल, अगर आप यहां से वहां तक चलें मैं कहूंगा यहां कम से कम 25 अलग अलग तरह की गंध हैं आप जागरूक नहीं है जब तक कि बहुत तेज गंध ना हो किसी रूप में तेज, सुगंध या दुरगंध तब आप ध्यान देंगे वरना आप ध्यान नहीं देंगे आप देखेंगे अगर एक कुट्टा आता है तो वो बस पता लगा लेता है आपने क्या किया है, क्या नहीं किया है अच्छे और बुरे कर्म सा पता लगा लेता है खाया ना आप भी जागरुख हैं आपका सिस्टम भी उसका बोध पाता है क्योंकि आपका neurological system कुत्ते के neurological system से कहीं ज़्यादा बहतर है क्या आप सैमत हैं? कुत्तों को पसंद करने वाले लोग इंसानी neurological system किसी भी प्राणी के neurological system से कहीं ज़्यादा विखसे थे आप भी काबिल हैं पर दिमागी गतिविदी की वज़े से आप उसे चूक जाते हैं आप एक काम कीजे बस जाकर कुछ समय जंगल में रहे आप देखेंगे कि अचानक से आपके सूंगने की काबिलियत आप सब कुछ जान जाएंगे बस अपनी नाक को थोड़ा उचा उठाकर अपनी नाक उठाकर आप जान जाएंगे कि क्या आ रहा है और क्या जा रहा है आप भारत के गाउं में सुन सकते हैं लोग कहेंगे आज बारिश होगी आप समझे कुछ नहीं है ना बारिश ना कोई संकेत ना बादल कुछ भी नहीं वे बस ऐसे करेंगे और कहेंगे आज बारिश होगी और बारिश होती है क्योंकि वादावरन में बदलाव हो रहे हैं तो इस अचेतन प्रकृति की वज़े से अगर आप वहां से यहां आते हैं तो उदारण के लिए ये सारी 25 गंदे सिस्टम में रिकॉर्ड हो जाती हैं और इसी तरह देखी गई चीजें सुनी गई ध्वनिया रिकॉर्ड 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 होती हैं तो जैसी चीजें आपने अंदर ली हैं पारंपरिक रूप से हम इने वासना कहते हैं वासना बहुत अच्छी अभी वेक्ति है क्योंकि वासना मतलब गंद तो गंद के आधार पर आप उसी तरह का जीवन अपनी ओर खीचते हैं या आप उस दिशा में जाते हैं वे यही कहना चाते हैं लेकिन मुख्य रूप से इसे आधुनिक शब्दों में कहें तो आप एक अचेतन सौफ़वेर बना रहे हैं जिससे वे खुद ही एक निश्चित तरीके से काम करने लगता है इससे फर्क नहीं पढ़ता कि सौफ़वेर क्या है क्या आप उसे फिर से लिख सकते हैं बिल्कुल लिख सकते हैं वो भी आपका कर्म है तो क्या आप अपने द्वारा किये गए अचेतन कर्मों को अपने जीवन की प्रकृती या भागे तै करने देंगे या आप ये सौनिश्चित करेंगे कि आपके द्वारा किये गए चेतन काम आपके जीवन का भागे तै करेंगे ये आपको तै करना है